जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है नियो डार्विनिज्म। अब नियो डार्विनिज्म से मुराद क्या है? जो डार्विन था, जब उसने अपनी थ्योरी पब्लिश की, जब उसने अपनी जो बातें हैं वो लोगों को बताई, तो जो मोस्ट बायोलॉजिस्ट थे, ज़्यादातर जो साइंटिस्ट बायोलॉजिस्ट थे, वो इस बात से कन्विंस हो गए कि जो स्पीशीज़ हैं वो एक Evolution का ही प्रोडक्ट है, कि जब एक स्पीशी के अंदर डिफरेंट चीज़ें वो अडेप्ट करेगी, अपने आप को उस एनवायरनमेंट के लिहाज से ढालेगी, तो एक नई स्पीशी वजूद में आएगी। अब इस Evolution के जो प्रोसेस में या इस जो जब ये सारा काम चल रहा था उस वक्त एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हुई, वो थी कि पॉपुलेशन जेनेटिक्स जो है वो अमल में आई। पॉपुलेशन जेनेटिक्स जो है वो इस बात पे जोर देती है, इस बात पे हमें कायल करने की कोशिश करती है कि जो पॉपुलेशन के अंदर मुख्तलिफ जेनेटिक वेरिएशंस आते हैं उसकी वजह से जो है Evolution वो अमल में आती है। ये वही बात थी तकरीबन जो डार्विन ने की थी। अब जब हम पॉपुलेशन जेनेटिक्स को और डार्विनिज्म को मिलाते हैं और डार्विनिज्म को हम आपस में मिलाते हैं, हमारे पास जो चीज़ बनती है उसको हम कहते हैं नियो डार्विनिज्म। ठीक है, जो नियो डार्विनिज्म है एक्चुअली वो इन दोनों का आ, सम है, इन दोनों को हम जमा करेंगे, इन दोनों का प्रोडक्ट है। ठीक है, अब जो नियो डार्विनिज्म है इसको मॉडर्न सिंथेसिस भी कहा जाता है। अब मॉडर्न सिंथेसिस कहने की वजह इसकी ये है कि इसने अस, असल में जो मुख्तलिफ फील्ड्स हैं, जो मुख्तलिफ हमारे पास डिस्कवरीज हुई, उन सबको इकट्ठा करके एक ही जगह पे ला दिया हमें। ठीक है, जो डिफरेंट जितनी भी फील्ड्स हैं हमारे पास उनके अंदर जो आइडियाज़ थे, जो डिस्कवरीज थी, उनको इकट्ठा किया और उनको इंटीग्रेट करके एक जगह पे इकट्ठा कर दिया। और इस बात को हम कहते हैं मॉडर्न सिंथेसिस या नियो डार्विनिज्म। ठीक है, अब उनके अंदर कौन कौन सी फील्ड्स आती हैं हम उनको एक दफ़ा देख लेते हैं कि इसने किस किस फील्ड की जो है वो आ, उसको इकट्ठा किया हमारे पास डिस्कवरीज और आइडियाज़ को। उसके अंदर फील्ड जो आ रही हैं वो है हमारे पास पैलेंटोलॉजी, दूसरी हमारे पास फील्ड आती है टेक्सोनोमी, बायोज्योग्राफी, और जो लास्ट हमारे पास फील्ड आती थी, जो हम हमने ऊपर बात की, पॉपुलेशन जेनेटिक्स। तो पॉपुलेशन जेनेटिक्स जो है, it was one of the most important fields for the study of evolution. अब अगर हम बात करें कि जो हमारे पास चेंजेस आते हैं, जो मॉडर्न सिंथेसिस की हम बात कर रहे थे कि जो Evolution है वो किसके नतीजे में अमल में आ रही है, तो हमारे पास कुछ पॉइंट्स इस तरह के थे कि जिनकी बेस पे जो है वो Evolution आ रही है एक पॉपुलेशन के अंदर। तो उसमें अगर कुछ पॉइंट की हम बात करें तो जैसे हम बात करें जीन म्यूटेशन की या क्रोमोसोमल म्यूटेशन की, तो या जेनेटिक मटेरियल की म्यूटेशन की, तो हम ये बात करते हैं कि जो हमारे पास डीएनए है, जब भी उसके अंदर कोई चेंज आएगा, थोड़ी सी म्यूटेशन भी आएगी, तो उस चेंज के नतीजे में आने वाला जो प्रोडक्ट होगा, जाहिर है वो एक नया प्रोडक्ट होगा। अब अगर हम उसी डीएनए की सिर्फ बात करें तो उस डीएनए से जो प्रोटीन्स बनेगी, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन जब होगी तो वो प्रोटीन्स डिफरेंट होंगी, अब उनका फंक्शन डिफरेंट होगा। अब उस फंक्शन के नतीजे में जो स्पीशी होगी वो अपने आप को उस एनवायरनमेंट के लिहाज से अडेप्ट करेगी। इसका मतलब कि सिर्फ एक छोटे से चेंज की वजह से एक नई स्पीशी वजूद में आ सकती है पूरी। इसी तरह अगर हम बात करें जेनेटिक रिकम्बिनेशन की, तो मैं एग्जांपल देता हूँ। अब हम लोग देखते हैं इस चीज़ को कि जब जब भी डिफरेंट रिकम्बिनेशंस होंगे तो एक नई चीज़ वजूद में आती है ना। जब भी जेनेटिक रिकम्बिनेशंस होंगे तब भी एक नई चीज़ वजूद में आ सकती है। इसी तरह हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा नेचुरल सिलेक्शन के बारे में पिछले लेक्चर में। तो नेचुरल सिलेक्शन है, जब भी नेचर सेलेक्ट करती है ऑर्गेनिजम्स को, स्पीशीज़ को, उस एनवायरनमेंट के लिहाज से जो सबसे ज़्यादा बेस्ट सूटेबल होता है, ठीक है, तो वो उस एनवायरनमेंट के लिहाज से उसको सिलेक्ट करती है और एक नई स्पीशी वजूद में आ जाती है जो कि अपने आप को उस एनवायरनमेंट के लिहाज से ढाल लेती है। इसी तरह हमारे पास कुछ और भी फैक्टर्स होते हैं जिसमें जेनेटिक ड्रिफ्ट आता है कि अगर मिसाल के तौर पे हम देखते हैं कि आ, कोई इस तरह की स्पीशी है जो एक जगह से उठे या उसमें कोई ऐसा ड्रास्टिक चेंज आए, उसके अंदर कोई ऐसा इतना बड़ा चेंज आए या कोई ऐसा मतलब सैलाब आ गया, कोई अर्थक्वेक आ गया, तो इतना बड़ा चेंज उसके अंदर किया है कि वो अपने आप को उस एनवायरनमेंट के लिहाज से अडेप्ट करने की कोशिश करे, तो वो अडेप्ट करते हुए अपने आप को इतना चेंज कर लेती है जो पॉपुलेशन या स्पीशी होती है कि एक नई स्पीशी वजूद में आ जाती है। तो इस तरह के जितने फैक्टर्स हैं ये हम नियो डार्विनिज्म के अंदर स्टडी करते हैं कि जो Evolution के अंदर हेल्प आउट कर रहे होते हैं। तो it was all about neo Darwinism.